महराश के उल्लास नगर में हैरान कर देने वाली घटना CCTV कैमरे में कैद हुई जहां 12 साल का लड़का बुजूर्ग महिला से छेड़ छाड़ और अश्लील हरकत करता हुआ पकड़ा गिया है इस घटना का वीडियो शोचल मीडिया में काफी वाइरल हो रहा है नाबालिक होने के चलते पुलिस ने लड़के के खिलाफ कोई कारवाई नहीं की है साथ ही पीडित बुजूर्ग महिला की तरफ से भी पुलिस में कोई शिकायत नहीं मिली है वाइरल सीसी टीवी फुटेज में साफ दिखाई दे रहा है कि सूनसान गली से एक बुजूर्ग महिला गुजर रही है तभी पीछे से नाबालिक लड़का आता है और बुजूर्ग के हाथ को पकड़ कर इशारा कर कुछ कहता है जब महिला मना कर देती है तो वो उसे समयाब हो जाती है और लड़के को धमकाते हुए कुछ कहती है लेकिन लड़का फिर बुजूर्ग को पकड़ने की कोशिस करता है लेकिन पीछे से आती एक महिला को देखकर ये लड़का रुक जाता है इस घटना पर पुलिस का कहना है कि बुजूर्ग महिला नी शिकायत क करने से इंकार कर दिया है वहें ठाने में नाबालिक के साथ उसके पजवार वालों को भी बुलाया गया चूंकि महिला की शिकायत दर्ध नहीं कराई गई थी तो समझाईशी देकर छोड़ दिया गया है वीडियो के वाइरल होने के बाद अस्थानिये लोगों में गुस्से क महौल है पुलिस द्वारा बच्चे के काउंसिलिंग कराई जाने के बाद भी कही जा रही है